Domestic Playing11 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हर लोग का सपना होता है कि जीएल में बेहतर रैंक लाएं। बस मैं आज जो तीन Trick बताने वाला हूं भैया, ये तीन Trick से मैं कहता हूं प्रत्येक मैच में आपका जीएल मिस नहीं होगा। तो फिर हमें कहना, जितने भी लोग विश्व में जीएल Win करें, 1 करोड़ Win किए होंगे या फिर 1 लाख 2 लाख कुछ भी Win किए होंगे, तो ये तीन Trick ही काम आती है। आपको बहुत सारे लोग अलग अलग Trick बताएंगे, लेकिन ये तीन Trick में ही सारा Trick आता है। आप ये तीन Trick यूज करके देखना, अब कुछ ही दिनों में आपको पता चलने लगेगा कि ये Trick क्या होने वाला है, क्योंकि फैंटेसी में ये तीन Trick से ज़्यादा Trick हो ही नहीं सकता, मैं वादे के साथ आपको कहता हूं। तो भैया ये तीन Trick है क्या, यहाँ पर आपको देखना है। बस सिंपल है, बस सिंपल तरीका मैं समझाऊंगा। मैं प्रत्येक वीडियो में भी सिंपल तरीका समझाता हूँ ताकि हमारे तमाम यूजर समझ सके और जीएल में बेहतर रैंक ला सके। मैं कई प्रकार के जीएल टिप्स वाला वीडियो बताया हूँ, बहुत सारे लोग जीएल में बेहतर रैंक ला रहे हैं, मैसेज भी करते हैं। तो देखो पहला Trick जो है कैप्टन एंड वॉइस का लॉजिक, ये तो आपको सब बता दें, कैप्टन इन्हें बनाओ, वॉइस इन्हें बनाओ, लेकिन नहीं, कैप्टन एंड वॉइस का लॉजिक क्या होना चाहिए ये बताता हूँ। अगर यदि आप एक से लेकर 20 टीम बनाते हो तो कैप्टन एंड वॉइस का लॉजिक क्या होना चाहिए, सबसे महत्वपूर्ण है। बस आप थोड़ा सा किसी तरह टाइम निकालकर इस वीडियो को देख लो। अब बस आप खुद से खेलते रहो, जिंदगी भर आप फैंटेसी बेहतर रैंक लाते रहोगे। तो दोस्तों देखो, एक उदाहरण के जरिए मैं समझा रहा हूँ। ये आईपीएल का मैच है। अब यहाँ पर ये टीम मैंने काफ़ी मेहनत से मैंने टीम बनाई, आपने भी काफ़ी मेहनत से टीम बनाई। मैं एक उदाहरण के तौर पे आपको समझा रहा हूँ। हमें लग रहा है कि ये टीम हमारी काफ़ी बेहतर है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा कहीं लग रहा है कि एक प्लेयर त्रिपाठी हो सकता है फ्लॉप जा सके या फिर लॉकी फर्गूसन फ्लॉप जा सके। तो ऐसे स्थिति में हमें क्या करना चाहिए? बहुत सारे लोग क्या करते हैं, कैप्टन वॉइस भी चेंज करेंगे और प्लेयर भी चेंज करेंगे। नहीं भैया, ये तो आप गलत कर रहे हो ना। आपको ये विश्वास होना चाहिए कि आपका कैप्टन वॉइस पे भरोसा है ना, या फिर आपका सारे प्लेयर पे भरोसा है। अगर यदि हम कैप्टन वॉइस पे भरोसा रखते हैं तो हमें यहाँ पर प्लेयर रोटेट करना है। अब देखो, अगर यदि मैं मान लूँ कि कैप्टन हमारा रसेल है, वॉइस हमारा शिखर धवन है, ये दोनों अगर यदि कैप्टन वॉइस हमारा बेहतर कर गया तो इस लॉजिक से हमारा एक टीम निश्चित तौर पे जीएल पे बेहतर रैंक लाएगा। वो कैसे? अब यहाँ पर देखो, कैप्टन वॉइस हम क्या मान रहे हैं कि हमारा कैप्टन वॉइस सेफ है, ये दोनों कैप्टन वॉइस निकल जाएंगे। ये आपको कई मैच में यूज करना है, आपको समझ में आ जाएगा। जिस दिन आपका कैप्टन वॉइस सटीक निकल गया, आप उस दिन जीएल Win कर लोगे। देखो कैप्टन वॉइस, चलो रसेल और शिखर धवन को मैं जो यहाँ पर बनाया हूँ, तो देखो ये दोनों कैप्टन वॉइस अगर यदि इस मैच में निकल जाता है तो यहाँ पर एक दो प्लेयर का शिकायतें आएगी। क्या आएगी कि भैया अगर यदि अक्षर पटेल के जगह यहाँ पर दूसरा प्लेयर दिनेश कार्तिक रहता तो मैं Win कर जाता। तो आपको क्या करना है, कैप्टन वॉइस को सेम रहने देना है 20 टीम पे। और यहाँ पर क्या करना है आपको, अक्षर पटेल के जगह आपको लग रहा है कि अक्षर पटेल फ्लॉप जाएंगे तो कौन बेहतर करेंगे, आपको लग रहा है सुनील नारायण, सुनील नारायण ले लेंगे, एक टीम हो गया। दूसरा टीम आपको लग रहा है कि शुभमन गिल बेहतर करेंगे, शुभमन गिल ले लिए, दो टीम हो गया। बस छोटा सा आपको चेंज करना है, क्योंकि जीएल जो मिस होता है ना वो बस एक छोटा सा ही प्लेयर से मिस होता है।
एक प्लेयर को अगर यदि इनके जगह उनको ले लेंगे तो जीएल विन हो जाता है। कई शिकायतें आती है, आपके साथ भी हुआ होगा। कैप्टन वॉइस को सेम रहने देना है। फिर मैं दूसरा लॉजिक में बताऊंगा कि कैप्टन वॉइस आप चेंज भी कर सकते हो। इसी तरह आपको करना है। शुभमन गिल के जगह आपको लग रहा है नीतीश राणा करेगा, पृथ्वी शो बेहतर करेगा, तो इस तरह करके रोटेट करते जाना और आपको टीम बनाते जाना है। दस टीम बने, बारह टीम बने। अब आपको लगा कि नहीं अक्षर पटेल भैया बेहतर तो करेगा, हमें लग रहा है जहाँ तक कि यहाँ पर भी चक्रवर्ती बेहतर नहीं करेगा, तो चलो भी चक्रवर्ती को रोटेट करते हो तो कौन बेहतर करेगा? जब भी चक्रवर्ती बेहतर नहीं करेगा, आपको लग रहा है पी कृष्णा बेहतर करेगा, पी कृष्णा को ले लिए। अगर यदि भी चक्रवर्ती वाला टीम बेहतर किया तो वो टीम आगे जाएगी, नहीं तो भी चक्रवर्ती फ्लॉप गया, पी कृष्णा बेहतर किया, पी कृष्णा जाएगी। तो एक एक प्लेयर रोटेट करके सेम कैप्टन वॉइस के साथ अगर यदि खेलते हो तो निश्चित तौर पे जीएल पे बेहतर रैंक आएगा। ये आप यूज करके देखना। कैप्टन वॉइस आपको इसमें चेंज नहीं करना है, बस आप जब एक एक प्लेयर रोटेट करके बनाओगे तो भगवान से ये दुआ करना है कि हमारा कैप्टन वॉइस सटीक निकल जाए। कैप्टन वॉइस सटीक निकलते ही एक टीम आपकी रोक जाएगी सीधे शो के अंदर, हो सकता है रैंक वन भी आ जाए। तो थोड़ा सा फैंटेसी है तो लक पर डिपेंड रहना पड़ता है। तो फर्स्ट लॉजिक से हम लोग सिंपल तरीका में क्या समझे, कैप्टन वॉइस आपको बेस्ट कैप्टन वॉइस पे नज़र रखना है जो बेहतर कर सकता है। और जिस दिन आपका कैप्टन वॉइस सटीक निकल गया तो एक एक प्लेयर जो रोटेट किए थे इनके जगह उनको वो टीम हमेशा के लिए आगे चली जाएगी। क्योंकि आप लोग का शिकायत आता है कि भैया इनके जगह अगर यदि ये प्लेयर होता तो मैं विन कर जाता। तो इसी तरह के आप बीस टीम बनाओ ना, ये शिकायतें भी नहीं आएगी और आप जीएल भी विन कर लोगे। चलिए दूसरा Trick को हम लोग यूज करते हैं। एक बार फिर से मैं बता दूं कि फर्स्ट Trick का मतलब यह था कि कैप्टन वॉइस आपको सटीक पिक करना है और एक एक प्लेयर रोटेट करना है, जो प्लेयर रिस्की लगे या फिर जो नहीं चले। कैप्टन वॉइस सटीक आते ही जीएल विन हो सकता है। तो भैया दूसरा यहाँ पर Trick जो है, प्लेयर चेंज क्या होना चाहिए, प्लेयर चेंज का लॉजिक। देखो भाई एक चीज़ आपको याद रखना, फर्स्ट Trick जो मैंने बताया वो क्या बताया, प्लेयर चेंज का लॉजिक मैंने बता दिया। अब जो मैं बताने वाला हूँ वो कैप्टन वॉइस का बताने वाला हूँ। अब यहाँ दूसरा Trick जो आता है वो कैप्टन वॉइस का लॉजिक आता है। प्लेयर इसमें हम लोग चेंज नहीं करेंगे। अब हम लोग बेस्ट से बेस्ट टीम बनाने का प्रयास करेंगे। चलो लगे कि मुझे ये जो टीम मैं बना ये बेस्ट है। अब इसमें हमें लग रहा है कि ऋषभ पंत भी बेस्ट है, भी अय्यर भी बेस्ट है और त्रिपाठी भी मुझे लग रहा है बेहतर करेंगे, श्रेयस अय्यर भी बेहतर करेंगे। इस तरह करके देखा जाए तो ग्यारह प्लेयर मुझे बेस्ट लग रहा है। लेकिन हमें कहाँ थोड़ी सी खामियां नज़र आ रही कि रसेल कैप्टन निकल पाएगी या शिखर धवन वॉइस निकल पाएगा, ये थोड़ा सा मुश्किलें लग रहा है। तो अब ऐसे स्थिति में आपको क्या करना है, अगर यदि आपको लग रहा है कि शिखर धवन वॉइस के लिए बेस्ट है तो यहाँ पर कैप्टन कौन बेहतर कर सकता है। अगर यदि देखा जाए शिखर धवन ओपन आते हैं और ये अगर यदि अच्छी बल्लेबाजी करके देंगे तो एक गेंदबाज ऐसा होगा जो बेहतर गेंदबाजी भी करके देंगे। तो ऐसे स्थिति में हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर कगिसो रबाडा को यहाँ पर कैप्टन दे सकते हैं, सेम रखकर शिखर धवन को वॉइस। फिर इस स्थिति में हम चाहेंगे लगेगा कि मुझे ए नोटजी के ऊपर हमें कैप्टन जाना चाहिए तो ए नोटजी को मैं यहाँ पर कैप्टन दे देता हूँ।
अब यहाँ पर क्या हमने देखा, शिखर धवन जब वॉइस कर रहे हैं तो कोई बार लग रहा है कि रबाडा कैप्टन आ सकता है, कई बार लग रहा है नोटजी। तो अब ऐसे स्थिति में क्या करना है, रबाडा और नोटजी दोनों को यहाँ पर दे देना, ये हमारा तीसरा टीम बन जाएगा। अब आपको लग रहा है कि भैया बस दो पॉइंट ये एक पॉइंट से भी तो जीएल मिस होता है, अगर यदि नोटजी ज़्यादा पॉइंट दे दे और रबाडा कम दे दे, कैप्टन वॉइस उलट हो जाए तो, तो ऐसे स्थिति में हम चौथा टीम क्या बनाएंगे, ऐसे स्थिति में हम चौथा टीम यहाँ पर नोटजी को यहाँ पर कैप्टन दे देंगे और वॉइस हम यहाँ पर दे देंगे रबाडा को। ऐसे स्थिति में अगर यदि शिखर धवन हमें लग रहे हैं कि वॉइस के लिए बेहतर है तो वो कैप्टन भी हो सकते हैं। तो अब, अब ऐसे स्थिति में क्या करना, नोटजी कैप्टन अगर यदि दिए हैं तो इस बार नोटजी को वॉइस देंगे, यहाँ पर शिखर धवन हो जाएगा कैप्टन, क्योंकि हमें तीन प्लेयर ऐसे लग रहे हैं जो कैप्टन वॉइस के लिए बेस्ट हैं। तो ऐसे स्थिति में अब यहाँ पर रबाडा को भी हम यहाँ पर वॉइस दे देंगे और कैप्टन दे देंगे शिखर धवन। हमने क्या किया, तीन प्लेयर जो हमें बेस्ट कैप्टन वॉइस लगा, तीनों को कैप्टन दे दिया, तीनों को वॉइस भी दे दिया, यानी कि कितने टीम हम लोग के बन गए होंगे, छः टीम बन गए होंगे। अब यहाँ पर अगर यदि लग रहा है चौथा प्लेयर लग रहा है कि रसेल कैप्टन वॉइस के लिए बेस्ट चॉइस है, तो आपको रसेल के ऊपर कैप्टन जाना है। रसेल के ऊपर जब हम लोग कैप्टन के लिए जाएंगे, यहाँ पर देखना, बस आपको ध्यान से देखना है, रसेल को जब हम कैप्टन बना दिए तो हमारे जहन में क्या था इससे पहले, शिखर धवन भी था, कगिसो रबाडा भी था और नोटजी भी था। तो इन तीनों को तो हम भूल नहीं सकते, क्योंकि इन तीनों के भी बारे में मुझे पता है कि कैप्टन वॉइस के लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं। अब यहाँ पर लगा रसेल, तो रसेल जब कैप्टन निकलेंगे तो वॉइस के लिए तो हमें रबाडा के ऊपर भी जाना चाहिए, दूसरा टीम बन जाएगा। इनके अलावा फिर से आपको क्या करना है, रसेल को कैप्टन रहने देना है, वॉइस नोटजी के ऊपर चल जाना है, रसेल को फिर से कैप्टन रहने देना है, वॉइस शिखर धवन के ऊपर चल जाना है। अब फिर से क्या करना है, शिखर धवन कैप्टन वॉइस रसेल कर देना है। इस बार रबाडा कैप्टन वॉइस रसेल कर देना, नोटजी कैप्टन वॉइस रसेल कर देना, यानी कि जितने ऑप्शन आपको लगे उन्हीं सभी में आपको रोटेट करना है कैप्टन वॉइस का। कई बार क्या होता है कि आपने शिखर धवन को कैप्टन दे दिया और वॉइस आपने रबाडा को दे दिया, और इस बार क्या करोगे, रसेल को कैप्टन दे दिया और वॉइस आपने फर्गूसन को दे दिया। ऐसा नहीं करना है, इतने सारे को तो कैप्टन वॉइस नहीं बना सकते हो, आपको एक टीम क्रिएट करना है जो बेस्ट से बेस्ट लगे, उसमें तो चार से पाँच प्लेयर आपको देखना है जो कैप्टन वॉइस के लिए बेस्ट हो सकते हैं, उन्हीं चार पाँच में से रोटेट करना है। कई बार उनको कैप्टन तो इनको वॉइस, इनको वॉइस तो उनको कैप्टन, इस तरह कर का बीस टीम बनाना। मैं कहता हूँ जीएल मिस नहीं होगा। अगर यदि आपकी टीम चल पड़ी तो सारी टीम एक साथ आगे जाएगी, नहीं तो सारी टीम नीचे भी आएगी। ऐसी शिकायतें नहीं आएगी कि भैया थोड़ा सा से मिस हो गया। थोड़ा सा मिस होने का मैं यहाँ पर लॉजिक बताऊँ, जो बहुत सारे लोग का जीएल मिस हो जाता है। ऐसी स्थिति में निश्चित तौर पे अगर यदि आपकी टीम अच्छा करेगी तो यहाँ पर जीएल मिस नहीं होगा। तीसरा ट्रिक की बात की जाए तो ये आप इन्हें Domestic Playing 11 Trick मान सकते हो।
आज तक मैं जब से खेल रहा हूँ, आप लोगों को पता है ये स्ट्रॉन्ग टीम ट्रिक मैं अपनाया हूँ। बहुत सारे लोग अभी भी अपनाते हैं, लेकिन ये हमारा जो Dream11 खेलने का जो जन्म हुआ तब से मैं ये ट्रिक आजमा रहा हूँ। बहुत सारे लोग जीएल टिप्स बनाकर ये ट्रिक भी आजमाते हैं, मैं देखा हूँ, लेकिन जो हमारे साथ शुरुआत से जुड़े हैं तो उनको पता है स्ट्रॉन्ग टीम ट्रिक क्या। ये ट्रिक से मैं अगर यदि पूछोगे तो डोमेस्टिक मैच और इंटरनेशनल में भी कई बार जीएल Win किया हूँ, आप लोगों के साथ शेयर भी किया हूँ, इसलिए स्क्रीनशॉट मैं नहीं, नहीं दिखा रहा हूँ। बहुत सारे लोग क्या कहेंगे ये फेक स्क्रीनशॉट है वगैरह, तो जिनको पता है तो मैं बताता हूँ, कोई मैं प्राइम टीम नहीं देता, बिल्कुल फ्री टीम देता हूँ जो मैं आपको फेक स्क्रीनशॉट दिखाऊं, तो इस वजह से मैंने स्क्रीनशॉट आपको दिखाया नहीं। लेकिन स्ट्रॉन्ग टीम ट्रिक क्या सबसे बेस्ट सबसे मस्त ट्रिक है, ये ट्रिक तो मैं हमेशा यूज करता हूं और प्रॉफिट में भी रहता हूं। आईपीएल के देखोगे 10 मुकाबले अभी खेले गए होंगे तो 8 मैच में मैंने यही ट्रिक यूज किया और अच्छा भी गया। तो देखो भाई ये ट्रिक आपको ज़्यादातर ध्यान से देखना है, क्योंकि हमारे बहुत सारे यूजर्स को भी पता होंगे। कोलकाता और दिल्ली के बीच मुकाबला खेला जाएगा, लोग क्या करेंगे, कोलकाता दिल्ली के बीच मैच खेला जा रहा है, बस टीम स्टार्ट कर देंगे। सबसे पहला महत्वपूर्ण जानकारी ये होना चाहिए कि कोलकाता और दिल्ली में कौन सी टीम मजबूत है। अगर यदि आपने ये पता कर लिया निश्चित तौर पे आपकी टीम चल पड़ेगी। अगर यदि मुझे लग रहा है कि यहाँ पर दिल्ली की टीम मजबूत है तो मैं क्या टीम बनाने वाला हूँ ये देखो। अगर यदि दिल्ली पहले गेंदबाजी करेगी तो यहाँ पर मैं क्या टीम बनाऊंगा। आपको भी ये करना है, प्रत्येक मैच जितने भी होते हैं मैं निश्चित तौर पे कहता हूँ जीएल Win करने का सबसे बेस्ट है। अब दिल्ली Win करेगी तो मुझे लग रहा है कि वन साइडेड Win करेगी, तो सारा गेंदबाज मैंने दिल्ली का ले लिया। अक्षर पटेल, इनके अलावा यहाँ पर आर अश्विन, 5 गेंदबाज जो गेंदबाजी करेंगे ले लिया। इनके अलावा इनके ओपनर शिखर धवन और पृथ्वी शॉ को दे दिया। अब यहाँ पर मैं कोलकाता को 4 बेस्ट प्लेयर पिक करूँगा। दिनेश कार्तिक को पिक कर लिया, शुभमन गिल को पिक किया, राहुल त्रिपाठी को, और यहाँ पर मैं रसेल को पिक कर लिया। अब ऐसी स्थिति में मेरा टीम का मतलब ये है कि अगर यदि कलकत्ता पहले बल्लेबाजी करेगी तो काफ़ी सस्ते पे ऑल आउट हो सकती है, तो सारा गेंदबाज मैंने दिल्ली का ले लिया। और कैप्टन वाइस जो हमारा होने वाला वो ओपनर होगा। पृथ्वी शॉ सबसे ज़्यादा रन मारने का क्षमता रखता है, उनके बाद शिखर धवन, तो कैप्टन पृथ्वी शॉ होगा, वाइस हमारा शिखर धवन होगा। ऐसी स्थिति में क्या होगा, अगर यदि ओपनर से ही मैच फिनिश करते हैं तो यहाँ पर निश्चित तौर पे जीएल Win कर सकते हैं। यहाँ पर देखो दिक्कत है क्या, सारा गेंदबाज तो हमने ले लिया दिल्ली का, और हम ये चाह रहे हैं कि दिल्ली का विकेट ही नहीं गिरेगा, तो यहाँ पर कोलकाता के गेंदबाज का कोई मतलब रहा ही नहीं। और ओपनर से अगर यदि मैच Win होता तो मैं भी जीएल Win कर लूँगा। अब थोड़ा सा यहाँ पर त्रुटि आता है कि कोलकाता के 4 बल्लेबाज जो आपने भैया पिक किया, ये 4 प्लेयर बेस्ट होना चाहिए। तो अब यहाँ पर वो नियम यूज होगा दूसरा, रोटेट करना। आपको लगता है राहुल त्रिपाठी की जगह भी अय्यर होना चाहिए, लेकिन हमारा रणनीति क्या है कि दिल्ली वन साइडेड Win करेगी, ऐसे स्थिति में भी हम वहाँ चेंज करेंगे, भी अय्यर ले लिए। अब हमें लग रहा है कि शुभमन गिल के जगह भी अय्यर होना चाहिए, राहुल त्रिपाठी को रहने दिया जाए, इनको ले लिए। बस कोलकाता के 4 प्लेयर रोटेट करते रहोगे। जिस दिन ये हो गया कि दिल्ली ने उनको ऑल आउट कर दिया और दिल्ली का ओपनर से ही मैच फिनिश कर दिया तो जीएल विन करने से कोई रोक ही नहीं सकता, ज़िंदगी में कोई रोक ही नहीं पाएगा। कहीं से आपको लग रहा है कि जीएल रुक सकता है? कहीं से नहीं लग रहा, क्योंकि हमने यहाँ पर क्या रणनीति अपनाई। कई बार ओपनर से मैच को विन करता है, तो जिस दिन ओपनर से मैच विन होगा उस दिन आपका जीएल भी विन होगा। यानी कि मैंने कोलकाता के सारे प्लेयर ले लिया और ये मान के चल रहा हूँ, सॉरी मैंने दिल्ली का सारे गेंदबाज ले लिया और ये मानकर चल रहा हूँ कि दिल्ली ओपनर से ही मैच फिनिश कर देगी, तो यहाँ पर कोलकाता के गेंदबाज का काम ही नहीं रहा। पच्चीस परसेंट तो यहाँ पर मैच विन हो गया। इनके अलावा चार प्लेयर जो कोलकाता को पिक करेंगे, एक एक रोटेट करेंगे, वहाँ पर अगर चार प्लेयर हमारा सटीक हो गया, जीएल विन यहीं पे हो गया। अब बात आती है कि अगर यदि कोलकाता की टीम सस्ते पे निपटेगी तो गेंदबाज भी तो कैप्टन वॉइस के लिए हो सकते हैं, तब आप क्या करना, पृथ्वी शॉ कैप्टन वॉइस यहाँ पर गेंदबाज दे सकते हो, या शिखर धवन या फिर रबाडा को दे सकते हो, या फिर पृथ्वी शॉ इस बार नोटजी को, इस तरह कर गेंदबाज दे सकते हो, क्योंकि कोलकाता की टीम सस्ते पे निपटेगी तो गेंदबाज भी तो बेहतर पॉइंट दे सकते हैं। तो ये सब ट्रिक आजमाओ भाई, इधर उधर के चक्कर में रहो, प्राइम से कोई आपको विन नहीं करा सकता। आप खुद पे कॉन्फिडेंस रखो। मैं कहता हूँ आप पे बहुत सारी हुनर है, मैं बहुत सारे भाइयों को बताया हूँ, वो अब अच्छा भी कर रहे हैं। तो आप खुद से मेहनत करो, थोड़े दिन में मुझे ज़रूर मैसेज करके आप बोलोगे कि भैया अच्छा रैंक आ रहा है, आपकी बात हमें अच्छी लगी। अब जो पहले से ही हमारे प्रति बुरा सोचते हैं तो उनको क्या कहना। आप देखते होंगे आप लोगों के लिए मैं कितना सारा मतलब मदद करता हूँ, क्विज वगैरह होता है, डिस्काउंट छोटी छोटी रुपया पे भी आपको मैं मदद करके देता हूँ, कोई नहीं करने वाला। दूसरी बात है कि हमारे साथ जितने भी लोग खेले हैं तो आप देख लेना किन्हीं को भी एक भी प्रॉब्लम नहीं आने देते हैं। बहुत सारे लोग तो आपको इंस्टाग्राम पे मैसेज करोगे तो वो देखेंगे तक नहीं, लेकिन मैं सारे लोग का रिप्लाई करता हूँ बेहतर तरीका से। आप देख लो इंस्टाग्राम का आईडी भी होगा, वहाँ पर मैसेज करना, कोई भी त्रुटि हो विथड्रॉ से लेकर कुछ भी, मैं उनका सोल्यूशन करता हूँ और हमेशा मैं आप लोगों के लिए करूँगा। तो दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल, यहीं पर आपको आकर जुड़ जाना है। आप डिस्क्रिप्शन से जुड़ोगे तो सही सटीक चैनल पे जुड़ोगे, क्योंकि मैं फ्री टीम प्रोवाइड करता हूँ। बहुत सारे फेक चैनल बने हैं, सेम Domestic Playing11 नज़र आएंगे, लेकिन वो प्राइम का भरमार है। तो दोस्तों चलिए, वीडियो अगर यदि आपको अच्छा लगा है तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लेना। इनके अलावा कोई भी प्रॉब्लम हो, मैं बार बार कहता हूँ इंस्टाग्राम पे मैसेज करूँ, मैं बाकियों से अलग हूँ, सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ। तो आप वीडियो को ट्रिक आजमाना और ज़रूर हमें मैसेज करोगे कि जीएल पे हमारा बेहतर रैंक आ रहा है। तो फिलहाल के लिए मैं वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। दूसरा ट्रिक के साथ मैं जल्द ही आऊँगा, ताकि मैं आप लोगों को टीम कॉपी करने नहीं बल्कि खुद से बताने के लिए मैं आऊँगा, ताकि आप बेहतर कर सको। ऐसा बन जाओ फैंटेसी में कि आपका टीम दूसरे लोग कॉपी करे, आपके दोस्त कहे कि भैया एक टीम क्रिएट करके दे दो, और ये आप कर सकते हो, आपके अंदर होना है। ये आप जिस दिन मान लिया उस दिन समझो जीएल पे बेहतर रैंक आ गया और जीएल भी विन हो गया।